कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
प्रधानमंत्री मोदी कल सुबह वीडियो कॉन्फ्रेंस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करेंगे। स्टार्टअप से पीएम मोदी करेंगे बातचीत। मकर संक्रांति पर सीएम योगी ने दलितों के घर किया भोज, कहा परिवारवाद और वंशवाद की राजनीति करते करने वाले दूर रहे। स्वामी प्रसाद मौर्य और धर्म सिंह सैनी अपने समर्थकों के साथ सपा में शामिल, भाजपा पर जमकर बरसे मौर्य। छब्बीस जनवरी से पहले बड़ी साजिश हुई नाकाम, दिल्ली और जम्मू कश्मीर में आई ई डी तो पंजाब में आर डी एक्स हुआ है बरामद। चुनावी ड्यूटी में तैनात सी ए पी एफ जवान कोरोना प्रोटोकॉल का करे पालन, गृह मंत्रालय ने दिया निर्देश। नमस्कार, उत्तर प्रदेश की खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह। पहली खबर गोरखपुर से सामने आ रही है, जहां पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने विपक्ष के दलित और ओ बी सी विरोधी आरोप पर कहा कि जो परिवारवाद और वंशवाद की राजनीति करते हैं वह ना बताएं। आज हमारी सरकार ने जितने आवास बनाकर दिए हैं किसी और सरकार ने नहीं दिए हैं। प्रदेश के सभी सत्ताईस हजार केंद्रों पर सहभोज कार्यक्रम आयोजित किया गया है। इसी क्रम में मैं यहां पर आया हूं और खिचड़ी के पर्व पर आज हमने सहभोज के कार्यक्रम में एक दलित के घर पर खिचड़ी भी खाई है। यह कार्यक्रम बड़े पैमाने पर होना था, लेकिन कोविड के कारण सीमित किया गया।
मित्रों, आज मकर संक्रांति है। भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश के अंदर सभी सत्ताईस हजार शक्ति केंद्रों पर खिचड़ी भोज के साथ जुड़ने का निर्णय लिया है और इसीलिए आज मैं यहाँ पर आया हूँ, जिसके तहत भारतीय जनता पार्टी का जो मिशन रहा है, सबका साथ, सबके विकास, सबके विश्वास और सबके प्रयास का, यह सामाजिक समता का प्रतीक सहभोज किसी दलित बस्ती में जाकर के करना, किसी अनुसूचित जाति में जाकर के करना और फिर उन लोगों के साथ विभिन्न योजनाओं के बारे में चर्चा करना, ये कार्यक्रम पहले बड़े पैमाने पर होना था। कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना और पाँच से अधिक लोग कार्यक्रम में भागीदार न बने, इसलिए सभी कार्यकर्ताओं को या जनमानस को इसके साथ सहभागी नहीं बनाया गया है। हमें ध्यान रखना होगा, वंशवाद और परिवारवाद की राजनीति करने वाले सामाजिक न्याय के समर्थक नहीं हो सकते। दूसरा, भ्रष्टाचार जिनके जीन्स का हिस्सा हो वे सामाजिक न्याय की लड़ाई नहीं लड़ सकते।
वहीं दो हज़ार बाईस के चुनाव का बिगुल बजते ही प्रशासन के द्वारा नामांकन की पूरी तैयारियां कर ली गई हैं। अलीगढ़ में आगामी विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस को लेकर नामांकन प्रक्रिया आज से शुरू हो गई। वहीं सभी पार्टियों द्वारा चिन्हित प्रत्याशियों के नामांकन के लिए अपनी कमर कस ली है। इसी दौरान अलीगढ़ के सिविल लाइंस इलाके के कलेक्ट्रेट जाने वाले मार्ग पर तस्वीर महल के सामने पुलिस द्वारा बैरिकेडिंग लगा दी गई और भारी पुलिस बल तैनात किया गया।
कलेक्ट्रेट परिसर में अलीगढ़ में आज से सात हमारे कोर्ट हैं ए डी एम्स के और अन्य अधिकारियों के, उसमें सभी जनपद की जो सात विधानसभाएं हैं उनका नामांकन प्रक्रिया की आज शुरुआत हुई है। उसके लिए अंदर और बाहर जो है व्यवस्था देखने के लिए चार मजिस्ट्रेट भी हमारे लगाए गए हैं और पुलिस व्यवस्था भी पर्याप्त है। दो डबल बैरिकेटिंग भी की गई है सौ मीटर पे, दो सौ मीटर पे, ताकि जो लोग भी आएंगे दो सौ मीटर पे जो भी काफिला है या प्रत्याशी आते हैं वो सौ मीटर तक उनकी गाड़ी आएगी, दो गाड़ियाँ, और वहाँ से अंदर केवल तीन व्यक्ति, एक प्रत्याशी और उनके साथ दो आदमी और, तो वो लोग नामांकन के लिए अंदर आ सकते हैं। तो सारी व्यवस्थाएं। दूसरा, कोविड चूँकि इस समय प्रसार हो रहा है तेज़ी से, तो उसके लिए भी की गई हैं व्यवस्थाएं। कलेक्ट्रेट गेट पर भी सी एम ओ के यहाँ से एक टीम रहेगी, अंदर भी कक्ष में सब जगह सैनिटाइजर, मास्क और ये सारी चीज़ों की व्यवस्था कराई जा रही है। पर पहले से भी गाइडलाइन भी है सभी के लिए भी। हमने जो पॉलिटिकल पार्टी के लोगों से बैठक की थी, प्रतिनिधियों से, उनको भी सारे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो कोविड से रिलेटेड भी हैं माननीय निर्वाचन आयोग ने जारी किया है इस साल, वो सब भी दे दिया गया है कि आप लोग भी अपनी तरह से एहतियात बरतें।
अगली खबर औरैया से है, जहां पर विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सुरक्षा का वातावरण बनाने को लेकर निर्भीक होकर मतदान करने को लेकर सी ओ सिटी के नेतृत्व में सागर कोतवाली युवा पैरामिलिट्री फोर्स ने पैदल फ्लैग मार्च निकाला। यह फ्लैग मार्च सदर कस्बे समेत कटरा, बरारी पुल इत्यादि गांवों में पुलिस के द्वारा निकाला गया है। गांव में व शहर के अंतर्गत पैदल फ्लैग मार्च निकालते हुए बराबर पुलिस के द्वारा जनता से लगातार अपील भी की गई।
जैसा कि सभी लोग अवगत हैं कि विधानसभा चुनाव की तिथियां नियत हो चुकी हैं और विधानसभा चुनाव के मद्देनज़र जितने भी संवेदनशील और वल्नरेबल पोलिंग सेंटर्स हैं उन जगहों पर मतदाताओं में निर्भीक होकर निष्पक्ष रूप से और बिना किसी डर के इस लोकतंत्र के पर्व में पार्टिसिपेशन के लिए सुरक्षा का वातावरण एक बनाने के लिए हमारा रूट मार्च किया जा रहा है। इसमें हमारे सी आर पी एफ के भी कंटीजेंट हैं और किसी भी प्रकार का कोई गड़बड़ी ना होने पावे, इसके मद्देनज़र ये किया।
वहीं बांदा के जिलाधिकारी अनुराग पटेल हमेशा से कुछ अनोखा करने के लिए जाने जाते हैं और इसी क्रम में जिलाधिकारी ने जिले के अट्ठावन अनपढ़ प्रधानों को पढ़ाने का बीड़ा उठाया है और इसकी जिम्मेदारी ग्राम में तैनात सरकारी शिक्षक, शिक्षा मित्र और उस ग्राम प्रधान के उन परिजनों को सौंपी गई है जो शिक्षित हैं। खुद जिलाधिकारी ने अपने तमाम अधिकारियों के साथ उन निरक्षर प्रधानों को गोद भी ले लिया है। जिलाधिकारी अनुराग पटेल ने खुद नरैनी विधान विकास खंड के सिघौटी गांव के ग्राम प्रधान माया देवी को साक्षर करने का बीड़ा उठाया है। आज माया देवी काफी हद तक साक्षर हो चुकी है। माया देवी को पढ़ाने का काम खुद उनकी बेटी पूजा ने किया है। आखिरकार जिलाधिकारी ने ग्राम पंचायत सिघौटी पहुंचकर ग्राम प्रधान की शिक्षक प्रधान माया देवी की पुत्री को भी सम्मानित किया है। इस ग्राम पंचायत से जिलाधिकारी ने आगामी तेईस फरवरी को होने वाले विधानसभा चुनाव में पचहत्तर प्रतिशत प्लस मतदान का भी आह्वान किया। जिलाधिकारी ने पूरे गांव का भ्रमण कर लोगों को मतदान के लिए प्रेरित किया।
आप अवगत हैं कि हमने हमारे पूरे जनपद में हमारे अट्ठावन निरक्षर ग्राम प्रधान थे, जिसमें तिरपन महिलाएं हैं। उनको हमने पहले दिसंबर से साक्षर कहने का अभियान चलाया है, साक्षर प्रधान गांव की शान। तो आज उसी क्रम में हम अपने माननीय प्रधान जी को और हमारे जो टीचर हैं और जो उनके रात के टीचर हैं उनको सम्मानित करने आया हूं। उसके साथ साथ आज हमारे दोनों कार्यक्रम चल रहे हैं, कुंडी खटखटाओ, टीका लगवाओ, कुंडी खटखटाओ और वोट वोट बढ़ाओ। तो आज हम गांव-गांव में घूमेंगे और हमारे प्राइमरी के बच्चे भी हाथ जोड़ करके कुंडी खटखटाते हुए लोगों के घरों में घुसेंगे और उनको तेईस फरवरी को जो विधानसभा चुनाव है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पचहत्तर परसेंट से अधिक मतदान कराने के लिए और आज घर घर जा कर के टीकाकरण कराने के लिए बच्चे हमारे छोटे छोटे अपील करेंगे। और उसी कड़ी में चूँकि मैंने यहाँ के ग्राम प्रधान जो सिंघौटी हैं माया देवी, इनको हमने गोद ले रखा है इनको साक्षर बनाने का, तो लगभग ये साक्षर हो चुकी हैं।
साक्षर पर साक्षर प्रधान को बनाने के लिए, उन्हें पढ़ाने के लिए।
तो आपने किसको पढ़ाया? और
अपनी मम्मी को।
मम्मी को।
जी।
इससे पहले पढ़ पाती थी, लिख पाती?
नहीं नहीं।
कहीं तक पढ़े हैं?
जी नहीं।
पढ़े नहीं हैं।
जी नहीं।
तो किसने सम्मानित किया आप लोगों को?
जिलाधिकारी हमारे अनुराग पटेल जी।
वहीं बदायूं में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक के आदेशानुसार जनपद में अपराध की रोकथाम के लिए अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत पुलिस अधीक्षक ग्रामीण के निर्देशानुसार और क्षेत्राधिकारी सहसवान के पर्यवेक्षण में थाना सहसवान में पुलिस की ओर से अपराध की रोकथाम के लिए गठित स्पेशल टीम ने शातिर अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है। अभियुक्तों के कब्जे से भारी मात्रा में बने फर्जी तरीके से आधार कार्ड और वोटर I D बनाने के उपकरण बरामद हुए हैं।
थाना क्षेत्र सहसवान के अंतर्गत एक शिकायत प्राप्त हो रही थी कि वहां पर एक फोटो स्टेट की दुकान पर फर्जी रूप से आधार कार्ड और वोटर आईडी कार्ड प्रिंट करके निकाल के लोगों को अवैध रूप से पाँच पाँच सौ रुपये में दिए जा रहे हैं। इस सूचना पर एस एस पी महोदय द्वारा स्पेशल टीम और थाना सहसवान की एक संयुक्त टीम बनाते हुए इसमें भेजा गया, जिसमें कि छद्म वेश में स्पेशल टीम द्वारा उनसे पैसा लेकर पैसा दे करके और वो फर्जी आधार और वोटर आईडी कार्ड बनवाए गए। और जब वो चीज़ बन गई तो उनकी तत्काल उसी वक्त मौके पर दो लोगों की अरेस्टिंग की गई और इनके पास से प्रिंटर, दो लैपटॉप और काफ़ी सारा ऐसा सामान मिला है जिसमें कि वो इस तरह से फर्जी आधार और वोटर आईडी कार्ड बना रहे थे। इस संबंध में और गहराई से छानबीन की जा रही है कि इनके द्वारा अब तक ऐसे कितने आधार कार्ड और वोटर आईडी कार्ड बना करके किन लोगों को दिए गए हैं और उस सबसे रिकवरी करके आगे कठोर कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल इस संबंध में अभियोग पंजीकृत करके और विवेचना की जा रही है।
अगली खबर प्रतापगढ़ से है, जहां पर सी ओ लालगंज रामसूरत सोनकर के निर्देशन में उदयपुर पुलिस को कामयाबी मिली है। दरअसल पुलिस ने असलाहा बनाने वाली फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है। थानाध्यक्ष एहसानुल हक में टीम ने छापेमारी की है, जहां पर पांच तमंचे, तीन अर्धनिर्मित तमंचे, पांच कारतूस खोखा समेत असलाहा बनाने के उपकरण बरामद हुए हैं, जिनमें एक शातिर अभियुक्त को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जिसकी सी ओ लालगंज रामसूरत सोनकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मामले की जानकारी दी। खबर फरीदाबाद से है, जहां पर चार नाबालिग बच्चों की हत्या कर निठारी कांड को याद दिलाने वाले फरीदाबाद के सीरियल किलर सिंहराज का शिकार बच्चियों के परिजन समय पर पुलिस ने उन पर कार्रवाई नहीं की। वहीं परिजनों ने पुलिस पर आरोप लगाते हुए कहा कि अगर पुलिस समय पर कार्रवाई करती तो शायद उनकी बच्चियां जिंदा होती। हालांकि एक मामले में पुलिस ने आरोपी सिंहराज को पकड़ा भी था, जहां पर उम्र दराज होने की बात कहकर उसे छोड़ दिया गया था। परिजनों ने बताया कि किस तरह से उनकी बच्चियां घर से गायब हुई और फिर वह कभी लौटकर वापस नहीं आई। अधेड़ उम्र होने के कारण किसी ने सिंहराज पर शक नहीं किया, क्योंकि आरोपी सिंहराज सभी बच्चियां जिनकी हत्या हुई है उनके परिजनों का परिचित था।
सर मैं सेक्टर सोलह में रहता था, दो महीने पहले। चाय की दुकान है मेरी।
बच्ची का नाम क्या था?
निशा।
कितनी उम्र थी?
उसकी जी चौदह साल उम्र थी।
कब गायब हुई थी?
रात नौ बजे।
कहाँ के लिए कह के गई थी?
ये जी कह के नहीं गई थी, घर पे गई थी ये साढ़े सात बजे। वहाँ से हमारी दुकान पे आ रही थी नौ बजे करीब। तो नौ बजे हमने दुकान बढ़ा चुकी थी, हम घर के लिए निकल चुके थे। तो हमने देखा तो वहाँ पर थी नहीं वो। तो हमने कैमरा कैमरे में देखा तो उसमें नौ बजे तक का दिखा रहा है गार्ड के वहाँ पर, जहाँ सिक्योरिटी गार्ड था। उसके बाद वहाँ से गायब हो गई है वो। उसके बाद ना आगे ना पीछे दिख रही है। फिर हमने दूसरे दिन चार बजे रिपोर्ट करी है हमने पुलिस स्टेशन में। तो पुलिस ऐसा ही कहता है जी इतनी देर से क्या कर रहे थे। मैंने जी चौबीस घंटे के अंदर रिपोर्ट करनी होती है हमें, तो उस हिसाब से हम अपने हिसाब से ढूंढ रहे थे, तो वो नहीं मिली तो हम यहाँ आ गए।
बच्ची का क्या नाम था?
कनिका।
कितनी उम्र थी?
बारह से तेरह साल की थी जी।
कब गायब हुई थी?
तारीख तो ध्यान नहीं है।
कहाँ कहाँ के लिए कह के गई थी?
कह के वो ये गई थी कि मैं सिटी हॉस्पिटल से वो सागर से सामान लेके आ रही हूँ।
पुलिस के पास गए तो पुलिस ने क्या किया?
पुलिस ने हमारे साथ ढूंढवाया, दो चार दिन ढूंढवाया, फिर उसके बाद हम फिर दोबारा पुलिस वालों के पास गए तो पुलिस वाले कहने लगे हम ढूंढने तो लग रहे हैं।
अगली खबर फर्रुखाबाद से है, जहां पर मेला सचिव दीपाली भार्गव सिटी मजिस्ट्रेट ने मेला रामनगरिया की तैयारियों का जायजा लिया है। सिटी मजिस्ट्रेट ने अधबने शौचालय जल्द पूर्ण कराने के निर्देश दिए हैं। साथ ही साधु संतों से उनकी समस्याओं को भी जाना। साधु संतों ने बताया कि बिजली का कनेक्शन न होने के कारण रात में अंधेरे व पानी की समस्या बहुत होती है। साथ ही समर लगने के संबंध में भी मेला व्यवस्थापक और साधुओं ने में जमकर भी तीखी नोकझोंक देखने को मिली। सार्वजनिक कूड़ेदान मेला क्षेत्र में जमकर गंदगी का अंबार भी दिखाई दिया।
श्रद्धालुगण यहाँ पर आएंगे तो इस संबंध में ही पूरे मेला परिसर का निरीक्षण किया गया है और शौचालय व्यवस्था देखी गई है। कल बिजली कनेक्शन करा दिया गया और बाकी समरसेबल चला के शौचालयों की साफ सफाई भी कराई जा रही है। साथ ही जो भी महात्मा गणों से मुलाकात हुई उनसे यही अनुरोध किया गया कि मास्क लगा कर रखें, अपने श्रद्धालुओं को अनुकरण, जो उनका अनुकरण करते हैं उनको भी इसलिए प्रेरित करें। पॉलीथीन प्लास्टिक बैग्स का यूज कतई न करें और मेले में साफ सफाई व्यवस्था बनाए रखें। जो समस्याओं में ससमय अवगत कराएं।
अगली खबर मऊ से है, जहां पर विधानसभा मोहम्मदाबाद गोहना से कांग्रेस प्रत्याशी बनवारी लाल का स्थानीय लोगों ने विरोध किया है और उनका पुतला फूका है। दरअसल मोहम्मदाबाद गोहना से ये कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, जिनके साथ में ये विरोध प्रदर्शन हुआ है। आपको बता दें कि बनवारी लाल को टिकट मिलने से कांग्रेसी समर्थकों ने अपना विरोध जताया है और जमकर नारेबाजी की है।
बनवारी लाल जी का। क्या है बनवारी लाल? बनवारी लाल मोहम्मदाबाद विधानसभा से टिकट मिला है, कांग्रेस पार्टी दी है उनको। हम लोग उनको पसंद नहीं करते हैं और हम लोग चाहते हैं कि उनको टिकट न दे कांग्रेस पार्टी, अन्य किसी को भी दे लेकिन उनको न दे।
और बनवारी लाल का फूके।
क्या है बनवारी लाल?
बनवारी लाल ने कुछ नहीं किया, कुछ नहीं किए।
नहीं, कुछ नहीं किया। क्या उनको टिकट मिला है या कि, किस पार्टी
वो टिकट मिला है लेकिन हम उनको नहीं चाहते हैं।
किस पार्टी के नेता हैं वो?
हम वो, वो कांग्रेस के हैं जी।
कांग्रेस के हैं। तो आप लोग चाहते हैं कि उनको टिकट न मिले?
हाँ, उनको टिकट न दिया जाए।
कांग्रेस ने टिकट दे दिया है।
हाँ, तो न उनको दिया जाए, अन्य किसी को दिया जाए।
हम्म हम्म क्या वजह है कि आप उनको टिकट चाहते हैं कि न न मिले, वापस लिया जाए उनका टिकट?
ये लेके वो हमारे हम लोगों के साथ कुछ किए नहीं है।
वहीं फतेहपुर के विकास खंड खजुआ मुख्यालय पर पथेश्वरी धाम पर मकर संक्रांति पर तीतरों की लड़ाई का आयोजन किया गया है। दरअसल इस मौके पर आसपास के जनपदों के इस पक्षी को पालने के शौकीन लोग यहां आकर तीतरों की लड़ाई का लुत्फ उठाते हैं। यहां पर आने वाला किसी भी धर्म का व्यक्ति मंदिर में माथा टेकता है। वहीं पूर्व प्रधान मलखान ने बताया कि इस लड़ाई का मुख्य उद्देश्य इस पर्व पर दूर दराज से आने वाले लोगों का प्रेम भाव के साथ होने वाली लड़ाई का आनंद उठाना है। इन पक्षियों की लड़ाई में कई पक्षी तो घायल हो ही जाते हैं और जो पक्षी लड़ते लड़ते मैदान छोड़ देता है वह हारा हुआ पक्षी माना जाता है।
मनोरंजन लेने आए हैं।
क्या आप तीतर आप भी पालते हैं?
हाँ, हम भी
अच्छा, तो एक चीज़ बताइए आपकी तीतर में तीतर को क्या क्या खिलाते हैं?
तीतर को काजू, बादाम, पिस्ता, आटा, घी
तो ये महंगाई के दौर में आप इनका जो है भरण पोषण कर लेते हैं?
हो जाता है।
हो जाता है। तो कितने दिनों से यहाँ पर आ रहे हैं?
हम तो पहली बार आए हैं यहाँ।
पहली बार आए।
वहीं रायबरेली में पानी भरने गई महिला बच्चों समेत कुएं में गिर गई। दरअसल माधुरी अपने बच्चों के साथ लेकर नल से पानी भरने गई थी, लेकिन अचानक पैर फिसल जाने के कारण वो बच्चों समेत कुएं में गिर गई। पति और ग्रामीणों की मदद से उसे कुएं से बाहर निकालकर सी एच सी में भर्ती कराया गया, लेकिन इलाज के बाद डॉक्टरों ने जिला अस्पताल उसे रेफर कर दिया है। ग्रामीणों ने सीढ़ी की मदद से किसी प्रकार से महिला और बच्चों को बाहर निकाला। महिला के सर पर चोट आई है, जिसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया।
जी, मैं डॉक्टर प्रदीप यादव, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र खीरो चिकित्सा अधिकारी के पद पर हूँ। ये के, केस हमारे पास आया है सात बज के पच्चीस मिनट पे। एक महिला है बत्तीस साल की, माधुरी जिसका नाम है, पति का नाम रामकरण है, गांव सादुल्लापुर, जिला रायबरेली। इसको जैसा कि बताया गया कि एक कुएं के पास पानी भर रही थी, वहां से गिर गई, जिसकी वजह से इसके सर में चोट आई। सर में चोट की वजह से काफ़ी ब्लीडिंग हो रही है और सर में एक चोट आई है, कट मार्क्स है, तो उसका हमने प्राइमरी ट्रीटमेंट कर दिया गया है। जिस उसके बाद उसको सी टी स्कैन इस केस में रिक्वायर्ड है एंड एक्सपर्ट ओपिनियन रिक्वायर्ड है, जिसके लिए हमने इसको जिला अस्पताल रायबरेली के लिए रेफर किया है।
अगली खबर बस्ती से है, जहां पर विधानसभा चुनावों की घोषणा के बाद पुलिस ने भी अपनी कमर कस ली है, जिसको लेकर नगर थाना क्षेत्र में पुलिस और सी I S F ने फ्लैग मार्च निकाला। इस दौरान पुलिस ने लोगों को मतदान के प्रति शांति बनाए रखने और कोरोना के पालन करते हुए वोट देने के लिए जागरूक किया है। साथ ही लोगों से अपील की गई है कि अगर कोई व्यक्ति कोई या फिर संदिग्ध चीज दिखाई देती है तो तत्काल पुलिस को इसकी सूचना दी जाए। वहीं अलीगढ़ के थाना बन्ना देवी क्षेत्र में बीते दिनों एक युवती की शादी पंद्रह जनवरी को तय हुई थी और शादी के पहले ही पूरा दहेज लड़की पक्ष ने दे दिया था, लेकिन शादी से कुछ दिन पहले ही युवक बाइक चोरी में पकड़ा गया था, जिसकी सूचना पर युवती ने चोर से शादी करने से साफ तौर पर इनकार कर दिया। शादी कैंसिल हो जाती है। लड़की का पिता अपनी इज्जत की खातिर लड़की की शादी उसी तारीख को दूसरी जगह पर भी तय कर देता है, लेकिन दहेज न मिलने के कारण पीड़ितों को थाने का चक्कर लगाना पड़ रहा है। पीड़ित लड़की पक्ष थाने के चक्कर लगाने को फिलहाल मजबूर है।
किस कारण पर टूटी है? हमने शादी को लड़का देखा तो इसने की कि हम हमारा लड़का शादी साड़ी की दुकान पर काम कर रहा है।
जी।
हमने लड़की की शादी अपनी दिखाई, लड़की तो राजी हो गई लड़की लड़का, तो हमने सामान तय कर लिया इनने। हमने कही कि लगुन सगाई, तो इन्होंने लड़के की माँ ने हमसे ये बोला मुझे लगुन सगाई नहीं चाहिए, मुझे सामान पंद्रह दिन पहले चाहिए सब।
तो आपने सामान दे दिया था?
हमने सामान फुल दे चुके, खाली बर्तन पांच बचे हैं लगुन के मेरे पास।
जब सारा सा, सा, सारा सामान दे चुकी हो।
तो क्या
सारा सामान दे चुके हैं हम।
तो फिर क्या कारण है सर कि आप शादी तोड़ रही हो? क्या कमी थी लड़के में?
अब कमी ये है, उनका लड़का आए दिन चोरी करता है, कई केस लगे हुए हैं लड़के पे। ऐसे देखत मक्खी मैं लड़की को कुआं में नहीं डालूंगी।
अगली खबर रायबरेली से है, जहां पर महाराजगंज कोतवाली के छिटनी गांव में अनियंत्रित तेज रफ्तार नशे में रिक्शे से जा रहे तीन लोगों को पीछे से टक्कर मार दी है। आपको बता दें कि टक्कर इतनी जोरदार थी कि मौके पर ही एक युवक की मौत हो गई, जबकि दो लोगों को गंभीर हालत में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र महाराजगंज में भर्ती कराया गया। और बढ़ते हैं हमारी अगली खबर की तरफ, जो फर्रुखाबाद से सामने आ रही है, जहां पर मसेनी के जॉयस हॉस्पिटल में प्रसूता को बीस हजार रुपए नहीं दे पाने के कारण अस्पताल संचालक ने प्रसूता को बंधक बना लिया था, जिसके बाद पीड़ित पति ने न्याय की गुहार लगाई थी। वहीं इस मामले की जानकारी जैसे ही करनी सेना को मिली, करनी सेना के जिला अध्यक्ष अपने समर्थकों के साथ मौके पर पहुंचे और अस्पताल संचालकों के साथ तीखी नोकझोंक हुई, जिसके बाद अस्पताल संचालकों ने पीड़ितों से माफी मांगकर मरीज को छुट्टी दे दी। और इसी के साथ उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।